स्मस्कार जैहिन बंदे मातरम प्यारे भाईयों बहनों स्वागत है आपके चैनल जन मानस कलासेज में आज आपको बता दें कि जो सामान ग्यान के स्रिंकला चल रही थी उसी को कॉंटिन्यू कर रहा हूं और यह सामान लाइनर सिंगल लाइनर यानि वन लाइनर फॉर्म में म दंगरा मिलने वाला है जो किसी में वन लाइनर फॉर्म में होंगे अब वही पर बात कर दें इसमें क्या क्या हम पहले ही कंप्लीट करा चुके हैं जिसको आप प्लेलिस्ट में बिजिट करके एक बार जरूर देखिए बिवित शामान ग्यान पहले कंप्लीट है उसके पास इच्छा लोग संस्कृति योंखेल कूट कम्पूलिट करा चुके हैं बहुत अच्छे देखने वाले हैं जो टॉपिक वाईज आपको इसमें जो है विभाजित किया गया है और आप देखें कि इसको आपको आस्तों में बता दें बहुत बहतरीन फायदा मिलेगा आप किसी भी कम्टेट्री एक्जाम की तायरी करें यह सब के लिए समान उपयों क साबित होने वाला प्यार साथ हूं तो वीडियो यह आपने किलिक किया है तो वीडियो को पूरा देखके ही जाएं अन्था कहते हैं वही अधूरा ग्यान बिस के समान आपको ससंद दिखा देते हैं देखें इसके पहले इसमें क्या है भोगोल एक परचे दिया गया वैसे टॉपिक वाइच सब चीजे दी गई हैं देखें इसमें सामान परचे उसके बाद भारत के पडोसी देशों के बारे में चर्चा की गई है भारत के भोत्तुक सरूप का बात किया गया है भारत में भोगोलिक परदर्श की सरचना परवतिये छेत्र हो उसके साथ सबी पांथ से छे वीडियो में हम कंप्लीट कराने वाले हैं चोटा-चोटा करकी कि आपके उपर भी बर्डन आए और आप इसले इंडिया दिया था और दोनों नाम किस से रिलेट करते हैं क्या किस से समधी तो अब बताव सिंदुगाटी समय थे देखें यो इरानी थे सा न कहिके सा को हा कहते तो हा को यहां से हिंदु कहते थे हिंदु से हिंदुस्तान इनों ने कहा और इसका इंगलिस नाम क्या था सिंदु का इंड़स था इंड़स से क्या हो गया आपको वता दो इंडिया हो इन नहीं इंड़स से इंडिया कहते थे इसको अब बात करते है भारत में 28 राज और 8 के इंसासित परदेश है और भारत का आकार कैसा है तो आब बताओ चतुस कोड़ी है अब बात करते हैं भारत में कुल छेत्रफल जो है 32,87,263 वर्क किलोमिटर है वहीं पर इसको कहाजा है छेत्रफल के इंसार जो है भारत का स्थान सात्वा है अब वहीं पापुलेशन के इंसार केतना है दूसरा स्थान रखता है कुल छेत्रफल का केतना परसाट है विस्व के छेत्रफल का मात्र 2.4% जन संग इस पे 17.5% जन संग क्या रहती है वहीं पर बात करते हैं आपको देखी सबसे बड़ी बात है विस्तार जो है पूरब से प तो उत्तर से दच्षिन कहा जाए तो कितना होगा 32 चौधा किलो मीटर जबकि पूरब से पस्चिम कहा जाए पूरब से पस्चिम इस तरह डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा 29-35 हो जाएगा तो यह चीज़े याद कर दिया है लंबाई कितनी है तो आप बताओगे 32 जब की चौडाई कितनी है 29-33 किलो मीटर है अब बात करते हैं भारत जो है चार मिनट से 37 अंस छे मिनट उत्तर यह चांस में है अच्छांस जब पूछा जाएगा देखे भारत का मैप भी हमने बनाया था यह यहां से देखे 6 अंस जो है चार मिनट क्या है अंड मान डिको बा से अब यहां पर कहा जाए तो अधिक्तम कितना जम्मू कस्मीर इस 37 अंस जो है 6 मिनट अच्छांस की बात करेंगे अब वहीं पर देशांतर की बात करूँगा तो देशांतर आपको बता दे वर्ड में अच्छा यह ऐसा क्यों है उत्तर ही तो भारत हम पूरा गलोब आएंगे आप है भूमद रेखा और यह करक रेखा करक रेखम भारत कि बनाया जाए तो करक रेखम भारत कहां है तो आप बताओगे यह पूरब की तरफ पढ़ता है अवद यदि वैसे कहा जाए तो उत्तर में पढ़ता है पूरब उत्तर में है इस साइट कितना आप बता तो उत्तर की तरफ है तो इसी लिए आपको बता दें क्या है उत्तरी अच्छांस जो है अच्छांस में क्या कहा जाता है उत्तर में है और कितने पूर्वी देशांतर की बात करें बीच पड़ता है जबकि देश की मुख्य भूमी की जो है दच्छडी सीमा जो है अब वहीं पर बात करते हैं देशांतरी विस्तार ये दोनों को अंतर निकाल लिया जाए देखिए या 6.4 कहते हैं या 8.4 या अभी देखो ये मुख्य भू कितना अच्छांसी विस्तार आएगा 29.2 अब वही देशांतरी के बीच हटा आजाए से 8.7 से 97 गटाए जाए तो 29.18 आएगा तो ये दोनों को आत कर लेना पैर सात्यूं अब बात करते हैं भारत का मानक समाज रिखा जो है 82.5 जो है अंस पूर्वी देशांतर में है जो इ लाहाबात के 99 से होकर गजरता है अब वही ग्रीन बीच मीन टाइम से कितना पांच घंटे 30 मिनट आगे है अब वही बात कि कितने राज्यों से गुजरता है ग्रीन मीन टाइम तो पांच राज्यों से कौन-कौन से कुत्तर पर्देश, मद्द पर्देश, छत्तेश गड़ उडिशा और आंदर परदेश इन पांच राजियों से कौन गुजरता है तो अब बताऊगे ग्रीन बीच मेंट टाइम गुजरता है तो इन सब को याद कर ले ना है पहरतातियों अब बात के देख करक रेखा करक रेखा देखिए भारत ये गलोब बना जा तो आप करक रेखा भारत को भीचो भीच से काटता है तो कितने राज्यों को काटता है ये देख लेते हैं तो टोटल सबसे पहले गुजरात फिर राजस्थान आता है फिर मद्य परदेश आता है सबसे उत्तरी बिंदु जो है जम्मु कस्मीर में है जिसका नाम क्या है इंद्राकपॉगा ये कहा जाए उत्तरी बिंदु क्या हो जाए तो इंद्राकण और दच्छडी बिंद्द का ऊए पॉइंट है देखे कौर ऑ पॉइंट जिसे कॉल करके बुलाते हो तो पॉइंड़ करके बुलाते लाट हो पॉइंड़ा और दिच्छघी बिंद्देश हो गतबे हो दो बात करते हैं बहारत का पुरबरततर बिंद exposed पूर्वी बिंदु कहा जाए तो सबसे पूर्वी बिंदु आप पता होगे कि वितुर आवाल अंगू है और वही सबसे पश्मी बिंदु गुजरात के गौर मोता या सर क्रीक में है दोनों आत कर लेना है बारत का स्थलिय सीमा के लंबाई कितना है 15200 किलो मिटर जो 16 राज दो केंसासित परदेश तथा साथ देसों की सीमा से लगती है कितना है 16 राज दो साथ केंसासित परदेश तथा साथ सीमा बनती है स्थलिय सीमा कहा जाए अस्थलिय सीमा की लंबाई 15200 किलो मिटर कहा सारा 16 राज तथा दो केंसासित परदेश को मिला किया रहा है आप बात क सीमा कितना है 75116 किमेटर दीखे यदि कहा जाए तर्टिये सीमा एक सट सो जब दियूप को मिला दिया जब पचाथतर सो सोला हो जाएगा अब उहीं खुल सीमा की बात करें यदि मुक्य भूमी तता तर्टिये सहीद मिला जाए दोनों को आड़ कर दिया जाए तो 22,716 इनको आपको स्क्रीन स्वाट जरू ले लना है मैं चूमिन कर दे रहा हूं इन सबको स्क्रीन स्वाट ले जिससे आपको बार बार रिवाइज करने में आसानी हो अन्य था भूल जाएंगे आप क्योंकि लिखी हुई चीजे बाद में आप रिवाइज कर सकते हैं अब यहां पर कसमद्शन नाटकेलम मेल की यह भारत का मायब देखें है भारत कि आप मुखे भूमी से 12 मिल तक कि प्रादेस ही ं कि ComP bastu sitten listen I think it is my फिर यही से छुरु जूर्ण के मुखी मुखें कि तक आप बताँ चोविस समुद्री मील तक सुरुण से ही चविस चोविस समुदरी मील तक को क्या बोलते हैं अब इच्छन मंदल कहा जाता है यह कांटिगोर्स जोन कहा जाता है अब यहीं भारत के मुख्य भूमी से ही दो समुदरी मील तक क्या कहते हैं इजड कहा जाता है इजड मीनस होता है इस इस्पेसल एक एकोनोमिक जोन तो ईजड इसे बते अननन ने अर्थिक छेत्र बोलते हैं आप याद कलें देखें बारा तक क्या होगा बारा तक आप बताओगे प्रादेशिक सीमा अब वहीं पर बारा चौविस तक क्या कहोगे अब बात करते हैं अब बात करते हैं सबसे लंबी समुत्रित रेखा जो है अनननी को बात करते हैं बात करते हैं बात करते हैं भूटान से भारत चार राज्यों के सीमा बनाता है सिक्किम असम अरुडांचर परदेश पस्चिम मंगाल जबकि अफगानिस्तान से जो है लद्दाख राज की सीमा बनाता है बने रहें कन्य कुहारी को तीन सागरों का संगम कहा जाता है करने कौन से तीन सागरों का संगम कहा जाता है जबकि तिरपुरा तीनों ओर से अंतराश्टिय सीमा बंगला देश से घिरा हुआ हुआ है तिरपुरा तीनों ओर से बंगला देश से घिरा देखे तिरपुरा तीनों ओर से बंगला देश से घिरा अभी मैं एक एक करके देखूँ को न कोशी सी मैं परिसान नहूं, बैंगलोरु आचेनई में से दच्छडा वर्ती सहर बैंगलोर है, इनी दच्छडा सबसे दच्छड में सहर पुछा जाएगा तो बैंगलोर है, भारत का आउसर समुदर जो है तल का मापन कहां चेनई से, पांडचेरी संग साथित परदेश की सीमा किसे तीन राज्यों से मिलती है, जिसका माहे जो है जिला केरल में है, यनम जिला कहां पर आंदर परदेश में, जबकि कराईकल और पांडचेरी जिला कहां पर तमिलाडू में है, बारत वा बंगला देश की सीमा कुछ क्या कहा ज जाता है और तीन वेगा कोरिडोर इन दोनों देसों के बीच में ही है वह आदम का पूराप की बात करते हैं स्रिलंका के मद्धिस थे भारत स्रिलंका के बीच क्योंसा आदम कॉल से स्री लाम ने बनाय था आपने सुना होगा आदम बिरिज के उत्तर में पाक जलसंदी व दच्छण में मनार की खाड़ी है देखे क्या आदम बिरिज के उत्तर में कौन सा पाक जलसंदी जबकि दच्छण में क्या है मनार की खाड़ी है अब बात करते हैं उत्तर में अब अब तो पाक दच्छण में मनार की खाड़ी द दनुसकोटी से अब हम पड़ोसी देश से उनके बारें डिसकस कर लेते हैं बारत पाकिस्तान भोटान बंगला देश नेपाल भारती उप महादियूप में सामिल देश है अब उए पर बात करते हैं बारत में अस्तरिय सीमा से कितने राज लगते देश लगते हैं जबकि कुल समुद्री सीमा वाले बारत में समुद्री सीमा साथ हैं सथलिय से को हैं मालदी हॉओ है इंडोनेसिया है थाइलेंड है, यह सब क्या है, समुद्री सीमा से लगे हैं, तो चार हो गए, साथ जो है, समुद्री सीमा नहीं यहां लिखना चाहिए था, यहां स्थलिय सीमा से साथ देश लगे हैं, अब बात करते हैं, भारत में सोला राजवा दो केंसासित परदेश ऐसे हैं, जो सीमा ज बारत का सबसे अधिक सबसे लंबी सीमा रेका किस से बंगला-देश से, जिसकी लंबाई कितनी है, 42,96 मिटर, जबकि दूसरी लंबी सीमा किस से, 34,98 जो है, किस से चीन से लगती है, बारत के साथ सबसे कम अंतराश्टे सीमा जो है, अफगानिस्तान से 106 किलो मिटर, पूटा सब्क्राइब है कि वी पंजाब लगता है तेन राज्य हैं डलके नीस हैं बंगलादेश जो है पांच राजयों साथ सीमा बनाता है पस्चिम मंगाल असम मेघाले तिरप अब इसको आप मैप जरूर रखे साथ तो चीजे आसानी से आद हो जाएंगी चीन से भारत में चार प्लस वन राज जो है पस्चिम सी पूरप की और करमसा आप त्यान लेते हैं पहले लद्द प्रदेश, बिहार, सिक्किन, पर्चिम मंगाल इनको स्क्रीन सौट ले ले कल की वीडियो हमने हम जो है भारत के भागुलिक प्रद्रिस के बारें बात कर लेते हैं अब बाते चार राज कौन सा पूटान से तो आप क्या पता होगे पहर साथियों सिक्किम असम अर्वांच प्रदेश और पर्चिम मंगाल है जबकि अफगानिस्तान से लद्दाक की सीमा क्यों लगती है तो पहर साथियों आज के इतना ही फिर मिलते हैं जय ही जय भारत